हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको तो स्वागत है दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूपी scholarship से संबंधित एक महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। आपकी जो scholarship है वो कब से आने स्टार्ट हो जाएगी और कौन-कौन से स्टूडेंट्स को scholarship यहाँ पर मिल सकती है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आप मेरे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते होंगे, अगर आपका जो फॉर्म है वो डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर कमेटी यानी कि डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर की तरफ से इस तरह से वेरीफाई हो चुका है, verified recommended by district scholarship committee, अगर आपके फॉर्म में ये लिखा हुआ आ रहा है तो आपको जो scholarship है वो 20 मार्च से आना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आपका फॉर्म अभी वेरीफाई नहीं हो पाया है, अगर आपका फॉर्म अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है, किसी भी तरह का कोई सस्पेक्शन है, तो 10 मार्च तक सभी स्टूडेंट्स के जो फॉर्म है वो डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी की तरफ से वेरीफाई किए जाएंगे। ये आप अच्छे से समझ लीजिए, आप लोग बिल्कुल परेशान ना होइएगा। गवर्नमेंट की तरफ से जो भी बजट आएगा वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। बजट के अकॉर्डिंग ही जो छात्रवृत्ति है वो प्रोवाइड कराई जाती है। अगर आपका फॉर्म ऐसा है, ठीक है, आपके फॉर्म में ये आ रहा है पेंडिंग है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी, तो आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग धैर्य बना रखें, वेट करें। जैसे ही डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से आपका फॉर्म वेरीफाई होगा, यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा verified recommended by district scholarship committee. जैसे कि अभी आपने पिछले वाले स्टेटस में देखा, आपका फॉर्म भी उसी तरह से वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके फॉर्म में किसी भी तरह का कोई सस्पेक्शन है, जैसे कि इस तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है, करंट स्टेटस में इस तरह से लिखा हुआ आ रहा है कि डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट या फिर रिजल्ट नॉट मैच्ड, और भी किस तरह की प्रॉब्लम है, रिजल्ट या enrolment roll number not matched, university uploaded data, ठीक है, तो ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएंगी। इससे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि आपको इस संबंध में एक जो एप्लीकेशन है वो लिखकर और ये जो स्टेटस है इसका प्रिंट आउट और अपने फॉर्म का प्रिंट आउट, ये सारी चीज़ें और डॉक्यूमेंट्स आपको अपने लगाकर कॉलेज में सबमिट कर देना है एप्लीकेशन के साथ। एप्लीकेशन का फॉर्मेट मैं ऑलरेडी वीडियो बनाकर बता चुका हूँ, वो वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी, आप जाकर देख लीजिए। बाकी अगर आपके कॉलेज वाले एप्लीकेशन नहीं लेते हैं किसी भी संबंध में, जैसे कि चाहे आपके फॉर्म में किसी भी तरह का कोई भी सस्पेक्शन हो, चाहे मार्क्स से रिजल्ट मिसमैच से रिलेटेड या एनरोलमेंट नंबर से रिलेटेड या फिर आपके इनकम सर्टिफिकेट से रिलेटेड, ठीक है, तो आप अपने कॉलेज में एप्लीकेशन ना देकर अपने ज़िले के विकास भवन में जाइए, ठीक है। अपने ज़िले के विकास भवन में पहुंचकर आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग जिला समाज कल्याण अधिकारी से बात करके वहां पर भी अपनी जो एप्लीकेशन है सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ सबमिट कर सकते हैं। आपका जो फॉर्म है वो निश्चित रूप से यहाँ पर वेरीफाई कर दिया जाएगा। जिसकी आप देख सकते हो कि यहाँ पर यूपी बोर्ड यानी कि टेंथ क्लास के रिजल्ट यानी कि रोल नंबर में प्रॉब्लम है, ऐसे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है जो स्टूडेंट्स CBSE board, ICSE board या फिर अदर किसी बोर्ड यानी कि यूपी बोर्ड के अलावा किसी भी अदर बोर्ड से टेंथ क्लास पास करते हैं तो उनको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाती है, UP board roll number not match वाली, ठीक है। तो उनका भी फॉर्म वेरीफाई हो जाता है, हर साल होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। बाकी ये आप देख सकते होंगे application form forwarded by institution, enrolment roll number, marks not matched with university uploaded data. ये जो प्रॉब्लम्स होती है enrolment roll number, marks not matched with university uploaded data, ये कभी-कभी ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाती है, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है यूनिवर्सिटी का जो डेटा है वो अपलोड नहीं हुआ होता है, तब ऐसी कंडीशन में ये प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे यूनिवर्सिटी की तरफ से जो डेटा है वह अपलोड कर दिया जाता है, ये प्रॉब्लम ऑटोमेटिक भी सॉल्व हो जाती है। बट कई बार आपको एप्लीकेशन देना पड़ती है, तो आप इस संबंध में एप्लीकेशन दे दीजिए। जैसा कि अभी मैं आपको बता चुका हूँ, अगर एप्लीकेशन कॉलेज वाले नहीं ले रहे हैं तो आप डायरेक्ट अपने ज़िले के विकास भवन में पहुँच अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग डिपार्टमेंट में पहुंचकर आपको जो एप्लीकेशन है वो सबमिट करना होगी। आपको जो फॉर्म है वो वेरीफाई कर दिया जाएगा। और इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपका फॉर्म ओपन नहीं हो रहा है, स्टेटस चेक नहीं हो रहा है, ठीक है, वी आर सॉरी लिखा हुआ आ रहा है, वी आर सॉरी लिखा हुआ आ रहा है, तो उससे आप घबराए नहीं, वो वेबसाइट की प्रॉब्लम है, उससे आपको कोई लेना देना नहीं है। कुछ ही समय में वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अपना स्टेटस वगैरह आप चेक कर पाएंगे। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.